अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सरवर आलम और आप सभी को स्वागत हमारा आपके यूट्यूब चैनल pet g पर। दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप जो भाई लोग या बहन लोग जो sonali chicken पालते हैं या देसी चिकन पालते हैं, तो इस चिकन पालने में एक दिक्कत क्या होती है, जो मुर्गी को ठंड लग जाती है। ज़्यादातर ये देसी को होता है, कभी-कभार सोनाली को भी ठंड लगती है। तो यूट्यूब में ऐसी बहुत सारी वीडियो मिलेगी जहां पर बोला गया है कि आपको मुर्गी को ठंड लग जाए तो आप कैसे उसका इलाज करें, क्या क्या उपाय अपनाएं। तो यहाँ पे मैं बताऊंगा कि ठंड लगने के जो कारण है वो क्या कारण के लिए मुर्गी को ठंड लगती है। अगर मैं कारण ही बता दिया तो मुर्गी को नहीं ठंड लगेगी, मेडिसिन वगैरह नहीं लगेगा। तो मैं पॉइंट हाउस वाइज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है। आप लोग पूरा वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। पहला जो पॉइंट है कि फार्म में अगर ज़्यादा एमोनिया गैस हो जाता है तो मुर्गी को ठंड लग सकती है। आप या सर्दियों के मौसम में जो पर्दा ज़्यादा टाइम पर्दा फेंक कर रख देंगे, धूप उठ गई तो भी आपका मुर्गी को ठंड लग सकती है। या फिर जो डिंकर होता है ऑटो या मैनुअल, वो डिंकर का नीचे जो पानी गिरता है वो पानी से भी, मतलब पानी और जो तूस होता है उससे एमोनिया गैस मतलब प्रोड्यूस होता है, वो मुर्गी को ठंड लग जाती है उसकी वजह से। दूसरा जो कारण है, आप मतलब थोड़ी सी जगह पर अगर ज़्यादा मुर्गी रखेंगे तो मुर्गी को ठंड लग जाएगी। मतलब आपको पार मुर्गी के लिए उसका मुताबिक मुर्गी मुर्गी रखना चाहिए। ज़्यादा मुर्गी आप थोड़ी सी जगह पर कभी न मत पालें। तीसरा जो कारण है, जो लीटर होता है, जो तूस या आप जो यूज़ करते हैं, वो अगर ज़्यादा मतलब सूख जाए, मतलब सूखा भाव ज़्यादा हो जाए तो उससे जो डस्ट प्रोड्यूस होगा और वो डस्ट मुर्गी का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम में चले जाएगा रेस्पिरेशन का टाइम, तो वो मुर्गी को ठंड लग जाती है वो जो डस्ट अंदर जाने से। तो आप अगर डस्ट ज़्यादा हो गया तो पानी स्प्रे कर दे, फार्म का आजू बाजू दो चार बाल्टी या स्प्रेयर में पानी को भिगा दे, थोड़ा गीलापन लाए, वो डस्ट को दमा दे। चौथा जो पॉइंट है, जो आपका फार्म में वेंटिलेशन अगर ठीक ठाक नहीं है तो मुर्गी को ठंड लग जाती है। मतलब आ, हमारे घर में जैसे ऊपर वेंटिलेटर होता है तो आप फार्म का ऊपर का साइड थोड़ा फाका रखिएगा, जो नेट होता है उसका एंडिंग पॉइंट, मतलब जो खराब गैस रहता है ऊपर से ही निकलता है, तो उसको थोड़ा खुला सा रखिएगा, वो आ, अच्छा रहेगा।
और पांचवा जो पॉइंट है, मतलब आप जो मुर्गियों के लिए हरा चारा देंगे तो हरा चारा ज़रूर दोपहर का टाइम में दीजिएगा, एकदम सुबह में या साँझ में नहीं दीजिएगा। वो हरा चारा हर मतलब मैं रिकमेंड करूँगा कि दोपहर के टाइम में ही दीजिएगा। तो ये सब फॉलो करिएगा, आपका मुर्गी को ठंडा नहीं लगेगा। मतलब यही सब कारण था मुर्गी को ठंडा लग, लगने का। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से एक लाइक करिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल से चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। और कुछ भी मतलब जानकारी चाहिए, मदद चाहिए तो हमारे तरफ से हम हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करेंगे। तो ज़रूर कमेंट में मुझे जो जानकारी चाहिए ज़रूर पूछिएगा, मैं रिप्लाई दूंगा इंशाल्लाह। तो आज का वीडियो यहाँ पर ही ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो पर। अस्सलाम वालेकुम।